Supermarket में Sale को कैसे बढ़ाएं जानेंगे इस वीडियो में। हेलो एवरीवन, Sale नहीं तो कुछ भी नहीं। और शायद इसीलिए जब कोई भी इंडिविजुअल एक newcomer किसी भी industry के अंदर एंट्री करने की कोशिश करते हैं, अपना खुद का Business खोलने का प्लान करते हैं, तो पहला जो बेसिक सवाल उनका ये होता है कि इस Business में Sale कितनी होती है, कितनी Sale, कितना रेवेन्यू वो जनरेट कर पाएंगे, क्या Margin उसके अंदर वो कमा पाएंगे। और Supermarket Business के अंदर तो आम तौर से मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है कि जितने भी newcomer हैं वो मोस्टली उनमें से जो इस Business के अंदर आना चाहते हैं वो सिर्फ Sale के फैक्टर को देख के ही इस Business में एंट्री करने का प्लान करते हैं। क्योंकि आम तौर से लोगों ने देखा है कि इस Business के अंदर Sale होती ही होती है। ये एक ऐसा Business है जो किसी भी रिसेशन के होने पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता उसके ऊपर। ये एक ऐसा Business है जिससे कोई वायरस का इसके ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मौसम का इसके ऊपर कोई ज़्यादा असर नहीं पड़ता। सो एक ऐसा Business जो एवरग्रीन Business हो, ऐसा Business जो हर किसी की नीड को पूरा करता हो। लेकिन इन सब अच्छाइयों के बावजूद भी Supermarket Business में ये देखा गया है कि आम तौर से जो newcomer होते हैं वो अपनी supermarket की Sales को लेकर काफ़ी परेशान रहते हैं। वो आम तौर से सोचते रहते हैं कि ऐसा वो क्या करेंगे जिससे उनकी supermarket की Sale बढ़े, कस्टमर उनके पास आए तो कहीं और नहीं जाए। सो, आज इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे हम अपने supermarket की Sale को बढ़ा सकते हैं और जो भी कस्टमर आपके पास आ रहा है वो लगातार आता रहे और न्यू कस्टमर की आपके पास एंट्री लगातार होती रहे। और इस वीडियो में हम इन तीन पॉइंट के बारे में तो बात करेंगे जिससे हमारी supermarket की Sale बढ़ती है, साथ साथ हम तीन ऐसे पॉइंट के बारे में बात करेंगे जिससे हमारी supermarket की Sale घटती है। दोस्तों, हम ये जानते हैं कि हमारी Sale supermarket की या किसी भी Business की वो सिर्फ एक ही तरीके से बढ़ सकती है, वो है कस्टमर का फ्लो बढ़ाना। कस्टमर को आप अपना कस्टमर बेसिकली तीन तरीके से बना सकते हैं। या तो आप कस्टमर का पैसा सेव कर लें, या फिर आप कस्टमर का टाइम सेव कर लें, या फिर आप कस्टमर की ज़िंदगी के अंदर कुछ एक वैल्यू ऐड कर दें। तो बात करते हैं पहले पॉइंट की, जो कि है सेव मनी। आमतौर से मैं जानता हूं कि इस पॉइंट के बारे में बहुत सारे लोग हैं आप में से जो ये जानते होंगे कि यस, हमें अपने supermarket में कस्टमर की मनी सेव करनी है, हमें उसका पॉकेट फिल करना है, हमें किस तरह से उसको डिस्काउंट्स देने हैं ताकि वो हमारे पास उसे प्रोडक्ट जो है आपके supermarket में सस्ते मिले और वो आपके पास लगातार आता रहे। लेकिन यहाँ पर मेरा एक करेक्शन पॉइंट है जो आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि सेव मनी का मतलब सिर्फ डिस्काउंट ही नहीं होता है। आप कस्टमर के पैसे मल्टीपल तरीके से सेव कर सकते हैं। उससे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि डिस्काउंट का मतलब क्या होता है, ऑफर्स का मतलब क्या होता है, स्कीम्स का मतलब क्या होता है, प्रमोशन का मतलब क्या होता है। ये सब समझना क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जनरली लोगों को क्या लगता है कि हम जितना ज़्यादा डिस्काउंट देंगे वो ही कस्टमर की सेविंग है और कस्टमर उसी से ही खुश होता है और इसी वजह से ही कस्टमर आपके supermarket में ज़्यादा आना पसंद करेगा। लेकिन यहाँ पे आपको करेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। डिस्काउंट का मतलब ये होता है कि जो आपका नेट Margin है, आप उस नेट Margin में से पर्सनल लेवल पे कुछ डिस्काउंट कस्टमर को दे रहे हैं।
उससे सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि आप अपने Margin को कम कर रहे हैं और इस Margin की प्राइसिंग स्ट्रेटजी जो होती है उसकी कैलकुलेशन की जो बारीकियां या उसकी जो फंडामेंटल या पूरा उसका प्रोसेस की इंफॉर्मेशन ना होने की वजह से जनरली लोग क्या करते हैं कि इस प्राइस वॉर के अंदर एंटर कर जाते हैं और वो सिर्फ इतना डिस्काउंट देना चालू कर देते हैं, अपने Margin को इतना कम करने चालू कर देते हैं कि अल्टीमेटली उनके Margin फिर कम हो जाते हैं, Expenses बढ़ जाते हैं और उनका Business अल्टीमेटली ज़्यादा Sale के बावजूद भी लॉस में जाने लगता है। तो हमको ये समझना ज़रूरी है कि डिस्काउंट एक पैरामीटर है, जो मैं हर अपनी हर एक वीडियो में बोलता हूँ कि discount is one of the parameter only. उसके अलावा भी आपको ये मालूम होना चाहिए कि आप स्कीम के थ्रू, ऑफर्स के थ्रू, प्रमोशंस के थ्रू, इवेंट्स के थ्रू, थर्ड पार्टी टाइप के थ्रू और बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं जिसके द्वारा भी आप किसी भी कस्टमर की मनी को सेव कर सकते हैं। स्कीम्स बेसिकली क्या होती हैं, वो डिस्काउंट्स में काउंट नहीं होती हैं। डिस्काउंट जैसे मैंने बताया वो आपका जो बेसिक Margin है उसमें से आप कुछ पर्सनल डिस्काउंट दे रहे हैं। स्कीम्स आपको वेंडर देगा, प्रमोशंस आपको वेंडर से लेने हैं, इवेंट्स आपको ऑर्गेनाइज करने हैं, कैसे आप थर्ड पार्टी के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज कर सकते हैं जिसमें आपकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा कम लगे। आपके जो प्रमोशन एक आप बना रहे हैं, आप किसी भी कस्टमर के लिए ऑफर निकाल रहे हैं, वो ज़्यादातर इन्वॉल्वमेंट आपके साथ साथ जो वेंडर्स हैं या जो कोई थर्ड पार्टी है उनका इन्वॉल्वमेंट कैसा है, कितना परसेंट शेयर उसके अंदर आप दूसरे पार्टी से ले पा रहे हैं ताकि वही बेनिफिट आप कस्टमर को दे पा रहे हैं। इन सब की इन्फॉर्मेशन आपके पास होना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, जो कि है सेव टाइम। आप कस्टमर का टाइम सेव करके भी कस्टमर को अपना रॉयल कस्टमर बना सकते हैं। टाइम कैसे सेव करा जाता है, इसके बहुत सारे पैरामीटर हैं। जनरली मैंने देखा है कि लोगों के पास सिर्फ एक दो पॉइंट की ही इन्फॉर्मेशन होती है जो आमतौर से लोग अपने Supermarket में फॉलो करते हैं, लेकिन आप कस्टमर का टाइम मल्टीपल तरीके से सेव कर सकते हैं। चाहे आप अपने क्विक बिलिंग सर्विस के द्वारा कस्टमर का टाइम को सेव कर सकते हैं, जो आमतौर से लोगों को मालूम होता है, लेकिन उसके साथ साथ आप चाहें तो कस्टमर की पिक एंड ड्रॉप की फैसिलिटी अभी आप अरेंज करा सकते हैं, जहाँ पे कस्टमर का टाइम आप सेव कर सकते हैं। आपको ये चाहिए कि आप अपने Supermarket में होम डिलीवरी का ऑप्शन रख सकते हैं, जहाँ पर कस्टमर को आने की ज़रूरत ना हो, आप उसके घर पे डिलीवर कर दें। आपकी merchandising भी कस्टमर का टाइम बचाती है, कस्टमर को टू द पॉइंट इन्फॉर्मेशन देती है, उसे क्या प्रोडक्ट उठाना है, उससे कस्टमर का टाइम सेव होता है। आके उसे ज़्यादा ढूँढने ढांढने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसे मालूम है कौन सी कैटेगरी कहाँ रखी है, कौन सा प्रोडक्ट कहाँ है, उसके हिसाब से कस्टमर का पिक जो टाइमिंग है वो थोड़ा फास्ट हो जाता है। आप साइनेजेस के द्वारा अपने कस्टमर का टाइम बचा सकते हैं, आप शेल्फ टॉकर के द्वारा अपने कस्टमर का टाइम बचा सकते हैं, आप एक अच्छे बिहेवियर के द्वारा अपने कस्टमर का टाइम बचा सकते हैं। और भी कई सारे तरीके हैं जिससे आप कस्टमर का टाइम बचा सकते हैं। और आपकी Supermarket में एक सेगमेंट ऑफ ऑडियंस ऐसी होगी जो सिर्फ और सिर्फ ये चाहती होगी कि आप उसकी जो शॉपिंग का टाइम है या जो grocery परचेजिंग का टाइम है उसको कैसे सेव कर पा रहे हैं। अगर आपने कस्टमर की इस नीड को फुलफिल करा तो आप देखेंगे जो कस्टमर, जो पार्टिकुलर ऑडियंस होती है जो सिर्फ टाइम पे फोकस करती है, वो भी कस्टमर आपके पास बढ़ने चालू हो जाएंगे और उनके जो ऑर्डर्स हैं उसकी वैल्यू बढ़ेगी, जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट आपके Sale और आपके Margin पे होगा। और तीसरा point, value added. Value added एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, जो आपको इन दोनों पॉइंट के अलावा कहीं ना कहीं कस्टमर की साइकोलॉजी के साथ काम करता है।
वैल्यू ऐड का मतलब ये होता है कि आप कस्टमर को प्राइस के साथ साथ, टाइम के सेविंग के साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें दे रहे हैं जो वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहा है, क्योंकि आपने पहले कस्टमर का पैसे बचाए, दूसरे उसका टाइम बचाया और अब आप उसकी लाइफ में कुछ एक वैल्यू ऐड कर रहे हैं। जब कभी भी वो आपके Supermarket में आ रहा है या आपसे ऑर्डर, होम डिलीवरी ऑर्डर कर रहा है, तो उसके हर एक ऑर्डर के अंदर कुछ ना कुछ वैल्यू ऐड हो रही है। बहुत छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, लेकिन ये सारी की सारी चीज़ें कस्टमर के साइकोलॉजिकल बहुत ज़्यादा फैक्टर करती हैं, जिससे कस्टमर कहीं ना कहीं आप ही का कस्टमर और आप ही के Supermarket को, आप ही के Business को डायरेक्ट हर एक चीज़ के लिए, परचेजिंग के लिए फॉलो करना चालू कर देता है। कौन-कौन से वो पॉइंट हैं जो हम वैल्यू ऐड के अंदर सेक्शन में कर सकते हैं और अपने कस्टमर को अपना बना सकते हैं, जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट हमारी Sale के ऊपर और हमारे Margin के ऊपर दिखता है। आप बहुत सारे तरीके से कस्टमर की ज़िंदगी में वैल्यू ऐड कर सकते हैं, जिसकी स्टार्टिंग यहाँ से होती है कि जब कभी भी कस्टमर आपके Supermarket में एंट्री कर रहा है, तो अगर आपके Supermarket का लुक प्रोफेशनल है, वो बिल्कुल एक अच्छी तरीके से काम कर रही है, तो वो कस्टमर की कहीं ना कहीं सोच के अंदर एक वैल्यू ऐड करती है कि वो एक सही जगह पे आके अपना प्रोडक्ट खरीदने के लिए आया है। जब Supermarket में एंट्री करने के बाद प्रोडक्ट अगर सही तरीके से merchandising हुई हुई है, वो कहीं ना कहीं कस्टमर के लिए वैल्यू ऐड करती है। कस्टमर जब प्रोडक्ट को पिक करता है तो जो कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव है, अगर उसको ज़रूरत है तो अगर वो उसकी हेल्प कर रहा है, वो उसको कुछ तरीके बता रहा है, वो उसको बास्केट दे रहा है, ये कहीं ना कहीं कस्टमर के लिए वैल्यू ऐड करते हैं। उसके साथ साथ जब कस्टमर अगर बिलिंग काउंटर पर जा रहा है और बिलिंग पे जो कस्टमर, जो आपका कैशियर है वो उसको ग्रीट कर रहा है, वो कहीं ना कहीं आपके कस्टमर के आ, अंदर लाइफ में वैल्यू ऐड करता है। आपका बिलिंग करने के बाद कस्टमर वापस स्टोर से बाहर निकल रहा है तो जो सिक्योरिटी गार्ड है वो गेट को ओपन कर रहा है या उसके आते वक्त सिक्योरिटी गार्ड ने गेट को ओपन करा, ये कहीं ना कहीं ये छोटी-छोटी चीज़ें कस्टमर की लाइफ में वैल्यू ऐड करते हैं। प्रोडक्ट को पैक करने के लिए आपको जो पैकिंग एरिया है वहाँ पे कोई उसको सपोर्ट कर रहा है, पार्किंग में कोई अगर उसकी गाड़ी के अंदर उसके प्रोडक्ट को रखने के लिए हेल्प कर रहा है, ये सारे के सारे फैक्टर और इनके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो मिला के कहीं ना कहीं कस्टमर की लाइफ में एक अच्छा एक्सपीरियंस क्रिएट करती हैं, वैल्यू को ऐड करती हैं। और वहीं अगर आप होम डिलीवरी की बात करें तो होम डिलीवरी में कस्टमर एक्सपेक्ट कर रहा है कि आप डिलीवरी तो देंगे ही देंगे, लेकिन आप कितनी क्विक डिलीवरी उसको दे पा रहे हैं, वो कस्टमर की लाइफ में वैल्यू ऐड करेगा। आप किस तरीके से कस्टमर को पैकिंग करके मटेरियल भेज रहे हैं, वो कस्टमर को वैल्यू ऐड करेगा। आपका बिलिंग सिस्टम, बिल किस तरीके से है, उस पर प्रिंटिंग कैसी है, आपको शायद इसका आइडिया ना हो, लेकिन ये बहुत छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो कस्टमर के माइंड के अंदर साइकोलॉजिकल काम करती हैं। आप जब कस्टमर को ऑर्डर डिलीवरी देने जा रहे हैं, कस्टमर आपके Supermarket में विजिट कर रहा है, एक सरप्राइज अनएक्सपेक्टेड ऑफर आपने कुछ उसे दे दिया, आपने कोई वाउचर बना के दिया जो वाउचर उसको होम डिलीवरी के टाइम पे नेक्स्ट टाइम डिलीवरी के लिए कुछ पार्टिकुलर डिस्काउंट दे रहा है। ऐसे बहुत सारे मल्टीपल तरीके हैं जिस तरीके से अनलिमिटेड तरीकों से आप कस्टमर की लाइफ के अंदर एक अच्छा एक्सपीरियंस क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि ये जो कस्टमर का वैल्यू ऐड का पार्ट है, ये पहला स्टेप, सेकंड स्टेप जो सेव मनी सेव टाइम के बाद ही आता है।
आपने अगर वो दोनों पूरे नहीं करे हैं तो तीसरा आप कितनी भी वैल्यू ऐड करने की कोशिश करें उसका कोई फ़ायदा नहीं है। सो, अब इन तीनों पॉइंट को समझने के बाद कि हमारे तीन स्टेप को कौन से होते हैं जिससे हम अपनी Supermarket की सेल को बढ़ा सकते हैं, तीन ऐसे पॉइंट हमें समझना और इंपॉर्टेंट है कि वो कौन से तीन काम हमें नहीं करने हैं या कौन से वो तीन ऐसे पॉइंट हैं जो हमारी सेल को गिराते हैं। क्योंकि बढ़ाने का तो हमें समझ में आ गया, लेकिन ये हमें यह भी देखना है कि हमें कौन से काम नहीं करने हैं जिससे हमारी सेल डाउन होती है। सो, उसके अंदर पहला पॉइंट आता है जो कि है डायरेक्ट टच। डायरेक्ट टच का मतलब क्या है कि अगर आप Supermarket के ऑनर हैं, आपको हर एक प्रोसेस के अंदर डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं होना है। आम तौर से जो लोग गलती ये करते हैं कि अगर कोई Supermarket खोल रहे हैं, चाहे वो कितनी भी छोटी हो या कितनी भी बड़ी हो, तो कहीं ना कहीं उसके ऑपरेशंस के अंदर वो लोग अपना इन्वॉल्वमेंट रखते हैं। बिलिंग कभी वो खुद हैंडल कर रहे हैं, प्रोक्योरमेंट हैंडल कर रहे हैं, ऑपरेशन को वो देख रहे हैं, स्टोर मैनेजर की ड्यूटी को खुद संभाल रहे हैं और बहुत सारे पैरामीटर जो भी एक्टिविटी है उसके अंदर वो खुद काम कर रहे हैं। आप अगर एज अ ऑनर अगर Supermarket के ऑपरेशन के ऊपर ज़्यादा ध्यान देंगे तो फिर सेल के ऊपर आपका ध्यान कभी भी नहीं जा पाएगा। एज अ ऑनर आपका काम ये है कि आप अपनी Supermarket की सेल के ऊपर फोकस करें। आपको इसलिए ये डायरेक्ट टच वाले थ्योरी में नहीं जाना है। ये मेंटालिटी अब पुरानी हो चुकी है जहाँ पर लोगों को लगता था कि कस्टमर आए तो मैं खुद ही उससे ग्रीट करूँ, बोलूँ हाय वर्मा जी शर्मा जी। वो ज़माना अब निकल चुका है। और ख़ास तौर से इस Supermarket Business के अंदर, मॉडर्न ट्रेड के सिस्टम के अंदर तो ये सिस्टम अब चलता ही नहीं है। आपने किसी भी Supermarket के अंदर उस Supermarket के ऑनर को कभी भी नहीं देखा होगा। जनरली ऐसा होता है, ये सारे स्टोर ऑटोमेशन पे चलते हैं जहाँ पर आपकी फिजिकल प्रेजेंस की ऑपरेशन के अंदर कोई ज़रूरत नहीं है। आपका मेन फोकस होना चाहिए सेल के ऊपर। आपको डायरेक्ट टच वाले में काम नहीं करना है। इसलिए मेरा ये पॉइंट होता है जिसको मैं बोलता हूँ डायरेक्ट टच, कि आपको डायरेक्टली किसी भी ऑपरेशन के अंदर इन्वॉल्व नहीं होना है, आपको सेल के ऊपर फोकस करना है कि मेरी इस महीने की सेल कितनी गई है, अब कितनी जा रही है, कैसे मुझे सेल को बढ़ाना है, कौन सा प्रोडक्ट हमारा बढ़ रहा है, कौन सा प्रोडक्ट नहीं बढ़ रहा है, किस प्रोडक्ट को हमें लेना है, किस वेंडर से टाई अप करना है, किस तरीके से हमें वेंडर से बात करनी है, किस तरीके से मैन पावर को ट्रेनिंग और देने की ज़रूरत है, किस तरीके से कस्टमर के लिए कुछ और प्रोग्राम निकालने हैं, किस तरह से हमें थर्ड पार्टी टाई अप करने हैं और बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन जो होते हैं उन सब के ऊपर आपको काम करना है। सो इस पॉइंट को नोट करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब बात करते हैं सेकंड पॉइंट की, जिसको मैं बोलता हूँ P A M formula. P A M formula basically क्या है? Product assortment and merchandising formula. आपको इस पॉइंट पे बहुत ज़्यादा काम करना है। आपको ये क्लियर तरीके से मालूम होना चाहिए कि मेरे Supermarket में जो मेरा प्रोक्योरमेंट प्रोसेस है वो बिल्कुल शार्प है या नहीं है। मुझे किस टाइम पे किस प्रोडक्ट को किस ऑर्डर में किस क्वांटिटी में किस से ख़रीदना है, ये आपके पास क्लियर कट इन्फॉर्मेशन होना चाहिए। आपका सिस्टम बेसिकली इस कैपेबल, इस कैपेसिटी का होना चाहिए जो आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन दे। आप खुद एक पूरा प्लानिंग के साथ इसके ऊपर काम कर रहे हैं जहां पर आपका पीएम फॉर्मूला बिल्कुल 100% एक्यूरेट तरीके से काम करे, जहां पर वो आपको बताए कि अब आपको कौन से प्रोडक्ट की ज़रूरत है, किस प्रोडक्ट को आपको कहाँ पे लगाना है, किस प्रोडक्ट को आपको किस तरीके से परचेस करना है, किस प्रोडक्ट को आपको कितने डिस्काउंट पे बेचना है, किस प्रोडक्ट के अंदर क्या ऑफर लगाने हैं।
तो प्रोडक्ट की कंप्लीट असॉर्टमेंट, प्रोडक्ट हमेशा आपके Supermarket में होने चाहिए। प्रोडक्ट अगर नहीं होंगे, प्रोडक्ट की कैटेगरी पूरी नहीं होगी, तो आप बाकी कुछ भी कर लीजिए, आपका सेल नहीं बढ़ना है। और अगर प्रोडक्ट हैं भी और प्रोडक्ट सही से अरेंज नहीं है, तब भी आप उसके ऊपर सेल को कितने बढ़ाने की कोशिश करें, कितनी भी मार्केटिंग कर लें, वो आपका काम नहीं करेगा। और पॉइंट नंबर थ्री जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं मेरी सारे कंटेंट का, मेरी सारी वीडियो का सार है, वो है इन्फॉर्मेशन, वो है नॉलेज। आपको जिस भी Business के अंदर आप एंट्री कर रहे हैं तो आपको ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है कि आप बिना इन्फॉर्मेशन उस Business के अंदर एंट्री करें। आपको उस Business की, आपको Supermarket के हर एक पैरामीटर की, हर एक चीज़ की, हर एक स्टेप की, करीब करीब 15 से 20 टाइप के स्टेप होते हैं एक Supermarket को बिल्ड करने के लिए, एक Business को बिल्ड करने के लिए। उनकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन शुरू होने से पहले होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास उसकी इन्फॉर्मेशन नहीं है या आप किसी भी तरीके से वो इन्फॉर्मेशन को गैदर नहीं कर पा रहे हैं, किसी के साथ टाई अप नहीं कर पा रहे हैं, तो आपके Business को, आपकी सेल को कम होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। सो अगर आप भी अपना Supermarket चला रहे हैं या Supermarket खोलने का प्लान कर रहे हैं और इन्हीं सब पॉइंट के ऊपर आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिली है या और ज़्यादा डिटेल में आप इन सब के ऊपर कुछ जानना चाहते हैं या Supermarket Consultancy के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, सो इस नीचे दिए नंबर पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं और इन सब टॉपिक के बारे में, कंसल्टेंसी के बारे में डिटेल में डिस्कस कर सकते हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। This is Ali signing off.